तो हेलो एवरीवन, आज के इस video से हम देखने वाले हैं PHP के कोर्स को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं PHP के introduction से, राइट। तो सबसे पहले हम देखेंगे what is PHP. PHP क्या है फ्रेंड्स? तो PHP is stand for the hypertext pre processor. PHP का full form क्या होता है? Hypertext Pre-processor, ठीक है। P for pre, I H for hypertext, फिर पी फॉर प्रोसेसर। अगर हम एक साथ बोलेंगे तो इसको Hypertext Pre-processor बोलेंगे, पी एंड पी को साथ में। तो PHP का full form क्या होता है? Hypertext Pre-processor, ओके। तो हम देखते हैं यहाँ पर PHP is server side scripting language. PHP एक ना server side scripting language है, मेन बात। और इसके बाद हम आएंगे नेक्स्ट पे में देखते हैं PHP is use to manage dynamic content, database, session tracking, event build on entire e commerce website. PHP का यूज हम क्यों करते हैं फ्रेंड्स? कोई भी dynamic content हो उसको मैनेज करने के लिए PHP का यूज कर लेते हैं। database को मैनेज करने के लिए यूज करते हैं, सेशन को ट्रैक करने के लिए। सेशन क्या है, सेशन वेरिएबल क्या है, हम आगे video में अच्छे से देखेंगे। फिलहाल अभी introduction में हम पढ़ रहे हैं तो PHP क्या है उसमें हम थोड़ा सा थियरी कॉन्सेप्ट रख लेते हैं माइंड के अंदर, राइट। और हम देख लेते हैं या इसका इंटायर बहुत बड़ी बड़ी वेबसाइट हो, ecommerce वेबसाइट हो, उसको बनाने के लिए हम आराम से PHP का यूज कर लेते हैं, राइट। तो हम देखते हैं PHP का कोड जो होता है हमेशा server के ऊपर ही एग्जीक्यूट होता है, मतलब इस, इसको रन करने के लिए हमें एक server की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, राइट। तो जिसके लिए हम जैम server का यूज करेंगे, जो कि Apache को यूज करता है, Apache के द्वारा बनाया गया है, मार्केट में लाया गया है। तो हम उसके लिए जैम server को यूज करेंगे और जैम को आपको इंस्टॉल करना होगा, हम करके बता भी देंगे, okay, no problem. What can P H P do? PHP और क्या करता है? तो PHP हमने पहले आपको बताया कि यहाँ पर PHP can generate dynamic web page content, हमने यहाँ पर भी बताया था आपको dynamic page content को। तो यह क्या करता है, जनरेट भी करता है, हमारे dynamic पेज के कंटेंट को जनरेट करता है, मतलब server database से लेकर के आता है फैच करके, तो जनरेट करने का काम करता है। और दूसरा काम यह है ना, server के ऊपर ही हमारे जो भी फाइल होते हैं उसको open करने का, create करने का, read करने का, राइट करने का, delete करने का, ये सारा काम हमारा PHP देख लेता है। ये होता है PHP का काम। दूसरा क्या करता है, हमारे database के अंदर डेटा को modify करने का काम, delete करने का काम, डेटा को ऐड करने का काम database के अंदर, ये सारा काम भी हमारा PHP कर लेता है, ठीक है। दूसरा, हमारे डेटा को भी इंक्रिप्टेड रखता है, ठीक है, सिक्योरिटी प्रदान करता है, encrypt कर देता है हमारे मेल एंड पासवर्ड जैसे सिक्योर डेटा को भी है इंक्रिप्टेड करके रखता है हमारा PHP, ठीक है। PHP की सहायता से इतने सारे काम हम कर सकते हैं, सिंपल है। dynamic पेज को जनरेट करेगा, हमारे फाइल को server के ऊपर open करेगा, read करेगा, राइट करेगा, करना, create करेगा, delete करेगा, क्लोज करेगा। database को मैनेज करने के लिए वहाँ database के डेटा को भी हमारा modify एंड डिलीटेड करेगा, ठीक है, ओके। तो और हमारे जो सिक्योरिटी वाले डेटा होते हैं, पासवर्ड जैसी चीज़ों को हमें इंक्रिप्टेड करके रखता है, ठीक है। पासवर्ड हैशिंग वाला प्रोसेस को हम इंक्रिप्टेड कहते हैं। अब वाई हम PHP का यूज क्यों करें? PHP का हम यूज फ्रेंड इसलिए करेंगे क्योंकि यह प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, हर एक प्लेटफॉर्म पे बहुत आसानी से चलता है। अब वो Windows हो, Linux हो, Unix हो, Mac OS हो या फिर कोई भी प्लेटफॉर्म हो, उसके ऊपर वेरियस प्लेटफॉर्म पर यह रन होता है, राइट। इसके बाद PHP is complete. और दूसरी बात यह है कि हर एक वेब server पर भी यह एटलीस्ट चलता ही चलता है। मोस्टली Apache वेब server पर सबसे ज़्यादा यूज होता है इसका PHP का। तो हम Apache को यूज करेंगे, जैम भी Apache का ही, Apache द्वारा ही प्रोवाइड किया गया है, राइट।
तो और इसके बाद क्या है, support wide range of database. अब database बहुत बड़े रेंज को भी सपोर्ट करता है हमारा PHP, और फ्री है, open सोर्स है, तो और सीखने में भी बहुत आसान है PHP, सिंपल प्रोग्रामिंग है। तो अभी PHP का यूज हम क्यों करेंगे ये भी आपको हमने चार पांच कॉन्सेप्ट दे दिया कि हर एक प्लेटफॉर्म को हम यूज या सपोर्ट करता है, हर एक प्लेटफॉर्म पर चलता है, इसके लिए हम PHP यूज़ करेंगे। ऑलमोस्ट सभी server पर चलता है, सभी server को यूज करता है, तो हम PHP को सीखेंगे बहुत आसानी से। बहुत बड़े database के रेंज को भी सपोर्ट करता है और फ्री है, open सोर्स है, तो हम आराम से इसका ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, इसको एक्सेस कर सकते हैं। और सीखने में भी बहुत आसान है, इसका सिंटैक्स, वेरिएबल बनाना, if else condition, ये सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल है। तीसरा बात, अगर मैं अंडरस्टैंड में इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आऊँ तो PHP ने एम्बेडेड है हमारे HTML से। HTML हमने सिखा करके डाल दिया है, तो आप HTML को देख सकते हो। HTML वाले video को टोटल ढाई घंटे का, ढाई घंटे के अंदर मैंने पूरे HTML को कवर कर दिया है, तो आप आराम से उसको देख लीजिए। अगर आपने HTML को नहीं देखा है, HTML वाला video, उसको देख कर आइए यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, एम्बेडेड है, मतलब क्या है एम्बेडेड का मतलब अंतर्निहित, ठीक है। HTML के अंदर हम अपने PHP code को लिख सकते हैं आराम से, नो प्रॉब्लम, बस PHP टैग को open और क्लोज करके। जैसे हमें HTML के अंदर हम स्टाइल लिखते हैं, हमने CSS वाला भी video डाल दिया है, हमने जावास्क्रिप्ट का भी video डाल दिया है। HTML, CSS, JavaScript single video के अंदर हमने कवर कर दिया है। तो हमने CSS को लिखने के लिए हम स्टाइल टैग का यूज करते थे अपना HTML page के अंदर ही। जावास्क्रिप्ट को लिखने के लिए हम स्क्रिप्ट टैग का यूज करते थे अपने HTML के अंदर। वैसे अगर मेरे को PHP को एग्जीक्यूट करना है तो हमें PHP टैग का ये रहा ओपनिंग टैग, ये लिखना पड़ेगा। इसके बाद अपने PHP content को लिख करके उसको क्लोजिंग टैग देना पड़ेगा, राइट। फिर इसके अंदर हम अपने PHP को रन कर सकते हैं। बट ध्यान रहे कि हमें PHP को रन करने के लिए एक वेब server की जरूरत पड़ेगी जो हम अभी इंस्टॉल करेंगे या फिर नेक्स्ट video में इंस्टॉल करके बताएंगे। अब PHP का सिंपल हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम हम इस, इस प्रकार से लिख सकते हैं। पहले PHP का टैग को open करेंगे। PHP को टैग open करने के लिए एंगुलर ब्रैकेट open करेंगे, क्वेश्चन मार्क, फिर PHP लिखेंगे। इसके बाद एंटर करके अपने content को लिख देंगे जो भी काम हमें कराना है। फिर हम क्या करेंगे, अपने PHP टैग को यहाँ पर बंद कर देंगे। तो यह हुआ हमारा simple introduction of PHP। I hope आपको PHP क्या है, क्या करता है, हम PHP को यूज क्यों करें, पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ओके, तो अब हम इस video में इतना रखते हैं introduction पार्ट को। नेक्स्ट में हम देखेंगे इंस्टॉलेशन। Okay, thank you.